तो आपका स्वागत है मेरे चैनल Anam Logic में। दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप जो monetization की जो policy है youtube की, वो कैसी है और उसने क्या-क्या monetization के लिए क्या-क्या करना पड़ता है, वो policy के बारे में आज मैं इस video में बताऊंगा। ठीक है, तो आप इस video को पूरा देखिए ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आए, क्योंकि नए यूट्यूबर्स बहुत सारी गलतियां करते हैं और उनके बाद जब monetization उनका नहीं होता है तो फिर वो कमेंट्स करते हैं और बोलते हैं कि भाई हमारा क्यों नहीं हुआ है। तो मैं आज इस video में आपको यही बताऊंगा आपको किस किस चीज़ को फॉलो करना है और जब आपका monetization हो जाता है तो वो क्या मतलब कि आपको किस कारण की वजह से चेक किस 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 तरीके से वो जो चेकिंग जो रिव्यू में चला जाता है तो उसके बाद किस तरीके से वो चेकिंग होती है, क्या-क्या देखा जाता है उसके लिए। तो आज मैं इसके बारे में पूरी डिटेल में आज इस video में बताऊंगा। तो आप इस video को पूरा देखिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं ऐसे youtube से रिलेटेड और बहुत अच्छी अच्छी जानकारी से रिलेटेड, इंफॉर्मेशन से रिलेटेड मैं मेरे चैनल में लाते रहता हूँ। तो चलिए अभी शुरू करते हैं। यहाँ पे youtube हेल्प करके है, यहाँ पे मैं आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा है youtube channel monetization policies, ठीक है, इसके बारे में पूरी डिटेल में बताऊंगा। थोड़ा सा आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे जब आपका चैनल रिव्यू में चला जाता है उसके बाद आपके चैनल में ये पांच जो चीज़ें आपको दिखाई दे रही है ना, ये चेक होती है। सबसे पहले तो आपका मेन थीम चेक होता है। थीम का मतलब ये होता है कि आप मतलब जो थीम है, जो आपका थीम है, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप टेक्नोलॉजी के ऊपर video बना रहे हो, लेकिन आपने एक video टेक्नोलॉजी पे बनाया और दूसरा video कुकिंग पे बनाया, फिर तीसरा video पहेलियों पे बना दिया, तो ये नहीं चलेगा। ठीक है, थीम मतलब अगर आपने टेक्नोलॉजी पे बनाना है तो आप पूरा टेक्नोलॉजी पे बना सकते हैं। ठीक है, और उसके बाद मोस्ट व्यूड वीडियोस, वो video चेक किए जाएंगे जिसमें सबसे ज़्यादा व्यू आया है। ठीक है, यहाँ पे देखिए कि मेरा मेरा एक video है जो वायरल हो गया है जिसमें पचास हज़ार व्यू आए, तो वो video मेरे चेक किए जाएंगे, उसमें मैंने कुछ गलत तो नहीं बताया, कुछ गलत इन्फॉर्मेशन तो नहीं दी है वगैरह वगैरह, ये सब चेक किया जाएगा और किस कारण की वजह से ये video में बहुत सारा व्यू आएगा। और तीसरा ये कहता है कि नेवेस्ट video, नेवेस्ट video मतलब कि जस्ट अभी एक दो दिन पहले या नया नया आपने, जैसे कि आज video आपने डाला है और वो रिव्यू में आपका चला गया है और सबसे लास्ट वाला video मतलब कि जैसे कि आपने कल परसों या अभी डाला है, वो video आपके चेक किए जाएंगे। क्योंकि छेले video इसलिए नहीं बोला है क्योंकि छेले video में यूट्यूबर्स बहुत सारी गलतियां करते हैं, उनको पता नहीं होता कार्ड्स क्या होता है, एंड स्क्रीन क्या होता है, कि टैक्स वगैरह क्या होता है, ये सब पता नहीं होता है। लेकिन जैसे ही वो पचास एक video बना बना देते हैं तो उनको धीरे धीरे सबको समझ में आता है। ठीक है, फिर वो अपने इम्प्रूवमेंट करते हैं लास्ट वाले मतलब जो नए video डालते हैं उसमें वो देखते हैं कि इन्होंने अभी तक अपने video में ये सब इम्प्रूवमेंट किया है कि नहीं, क्योंकि वो फिर हंड्रेड परसेंट माना जाता है कि आपने हंड्रेड परसेंट फिलअप किया है। कोई भी फॉर्म हम भरते हैं तो उसमें कैसा होता है कि बहुत सारे बहुत सारे मतलब कम से कम नाइन्टी परसेंट तो हमको भरना पड़ता है। तो इस तरीके से हमारे video में टैक्स वगैरह सही लगे है कि नहीं, और एंड स्क्रीन लगा है, कार्ड्स लगा है, प्लेलिस्ट उसने बनाया है, ये सब चेक किया जाता है, ठीक है। यानी कि ये youtube के लिए बराबर है। उसके बाद biggest proportion of watch time, मतलब सबसे ज़्यादा, मतलब सबसे ज़्यादा वॉच टाइम कैसे आया है वो उसके बारे में चेक किया जाएगा। फिर उसके बाद वीडियो मेटा डेटा, यानी कि टाइटल्स देखे जाएंगे, यानी कि जो video में बताया है वही टाइल्स, टाइटल्स दिए हुए, थंबनेल्स भी वही लगा है, ऐसा तो नहीं लगा है। थंबनेल के बारे में मैंने एक video भी बनाया, आई स्क्रीन में आपको मिल जाएगा। थंबनेल का मतलब ये होता है कि video में आप कुछ और बता रहे हो और थंबनेल्स आप कुछ और लगा रहे हो, ठीक है। जैसे कि आप एक दिन में पाँच हज़ार कमा सकते हो, दस हज़ार कमा सकते हो और अंदर कुछ आप कुछ बता रहे हो, तो ये भी थंबनेल नहीं चलेगा, ठीक है। इसका भी ध्यान रखना। डिस्क्रिप्शन आपने कैसा लिखा, तो डिस्क्रिप्शन आप अच्छा लिखिए। तकरीबन आप एक हज़ार वर्ड्स वैसे पाँच हज़ार का दिया जाता है, आप एक हज़ार का लिखिए, थोड़े बहुत कीवर्ड्स डाल दीजिए उसमें, ठीक है। ज़्यादा कीवर्ड्स भी मत डालिए, वो भी स्पैम में गिना जाता है। छः सात कीवर्ड्स डाल दीजिए। फिर उसमें हैशटैग लगाने का वो भी किस तरीके से लगाने मैंने आई स्क्रीन पे बता दिया है, वहाँ पे जाके भी आप देख सकते हो कि आप हैशटैग कैसे लगा सकते हो अपने टाइटल्स के ऊपर, ठीक है, वो भी आप जाके देख लीजिए। मतलब ये चार चीज़ें आपका जो रिव्यू होगा ना, इसमें ये पांच चीज़ें आपकी देखी जाएगी। अगर ये पांच चीज़ों में आप खरे उतरते हो तो आपका चैनल monetization कर दिया जाएगा, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो आपको अगर ये video आपके लिए यूज़फुल रहा तो प्लीज़ सबसे पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब इसलिए करना क्योंकि मैं ऐसे ही youtube से रिलेटेड, और मैंने इसके बारे में एक प्लेलिस्ट भी बनाई है, आई बटन पे आपको मिल जाएगा और अब डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में मैंने उसकी लिंक दे दी है, तो आप जाके देख लेना वहाँ पे भी। और youtube से रिलेटेड जितने भी video है मैंने उसकी पूरी की पूरी प्लेलिस्ट बना दी है, तो आप जाके देखिए और उसका पूरा के पूरा फ़ायदा उठाइए, ताकि youtube से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आपको वहाँ पे उसका सॉल्यूशन मिल जाए। तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.